दोस्तों आप सभी का स्वागत है TECH AKRAR YouTube channel पे। इस वीडियो में आपको बताएंगे Punjab National Bank में आपका अकाउंट है, Punjab National Bank का ई पासबुक यानी स्टेटमेंट आप डाउनलोड करना चाहते हैं ऑनलाइन। तो दोस्तों आपको एम पासबुक जो भी आपका Punjab National Bank का एम पासबुक कैसे रजिस्ट्रेशन करना होगा हमने ऑलरेडी वीडियो बनाया है। तो दोस्तों आपको इस वीडियो में बताएंगे कैसे अपना जो स्टेटमेंट छः महीने, एक साल, तीन महीना और दो महीना का आप कैसे अपना स्टेटमेंट ई पासबुक को डाउनलोड करेंगे। इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी लाइव प्रूफ के साथ बताएंगे। वीडियो आपको पसंद आए तो TECH AKRAR चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए फ्रेंड वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आपको अपना एम पासबुक, अपना Punjab National Bank का आपका एम पिन आपने बना रखा है। तो दोस्तों कैसे बनाना होगा एम पिन, तो हमने ऑलरेडी पहले वीडियो बनाया है कि आप कैसे रजिस्ट्रेशन करेंगे Punjab National Bank का एम पासबुक। तो दोस्तों आप पहले से आप एम पिन बना रखा है, एम पिन इंटर कीजिएगा और यहाँ पर देख सकते हैं प्रोसीड पर आपको क्लिक कर देना होगा। आपको यहाँ पर देख सकते हैं आपका अकाउंट डिटेल, जैसे कि आपका नाम और आपका जो भी अकाउंट का लास्ट चार अंक यहाँ पर दिखेगा, अकाउंट टाइप दिखेगा और यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर एरो दिख रहा है, इस पर आप क्लिक करेंगे। आपको यहाँ पर देख सकते हैं लास्ट टेन ट्रांजैक्शन चेक करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं और आपको यहाँ पर मिनी स्टेटमेंट आपको यहाँ पर चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर मिनी स्टेटमेंट पर आप क्लिक करेंगे। आपने यहाँ पर देख सकते हैं हमें अभी तक दो ट्रांजैक्शन किए हैं, तो आपको यहाँ से बैक जाना होगा। अब यहाँ पर आप कितने दिन का आप ट्रांजैक्शन चेक करना चाहते हैं, जैसे कि आपको यहाँ पर देख सकते हैं प्लीज़ सेलेक्ट डिटेल, आप यहाँ पर क्लिक करके अपना जो भी है डेट सेलेक्ट कर सकते हैं, कितने दिन से कितने दिन आपको। तो दोस्तों आपको क्या करना होगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको क्लिक करना होगा। हमने यहाँ से बारह सितंबर दो हज़ार बाईस और यहाँ पर सत्ताईस सितंबर दो हज़ार बाईस से सेलेक्ट कर लेते हैं डेट और यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर क्लिक कर देना होगा। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ पर जो भी ट्रांजेक्शन आपने किया है आपको यहाँ पर दिखाई दे देगा। अब डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है, डाउनलोड पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे आप डाउनलोड पर आप क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। जैसे यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे आपको यहाँ पर देखते हैं पीडीएफ आपका यहाँ पर डाउनलोड हो गया है। ओपन पर आपको क्लिक कर देना होगा। जैसे आप ओपन पर आप क्लिक करेंगे आपको अपना जो भी स्टेटमेंट आपने जो भी ट्रांजैक्शन pnb अकाउंट से आपने किया है आपको पूरी डिटेल आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों ऐसे ही आप अपना pnb का एम पासबुक से अपना स्टेटमेंट निकाल सकते हैं। तो दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, TECH AKRAR चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले ठीक है, बाय, thank you.